Venus यानी शुक्र ग्रह पर जीवन के संकेत मिले हैं। शुक्र ग्रह हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। वहाँ पर जीवन के संकेत कैसे मिले, पूरी न्यूज़ जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। आइए स्टार्ट करते हैं। कार्डिफ विश्वविद्यालय और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय यूके के जेन एस ग्रीव्स के नेतृत्व में एस्ट्रोनॉमर्स की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने शुक्र ग्रह पर phosphine नामक एक मॉलिक्यूल के निशान की खोज की घोषणा की है। ये पेपर nature astronomy में 14 सितंबर को प्रकाशित हुआ। ये खोज कई वर्षों की है। प्रोफेसर ग्रीव्स ने पहली बार 2017 में हवाई में मौना किया ऑब्जर्वेटरी में जेम्स क्लर्क मैक्सवेल टेलीस्कोप का उपयोग करते हुए शुक्र ग्रह पर phosphine देखा था और फिर जाकर 2019 में चाइल में 45 टेलीस्कोप एरे अल्मा यानी अटाकामा लार्ज मिलीमीटर एरे के साथ खोज को आगे बढ़ाते हुए phosphine की पुष्टि की। रशियन स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस ने इस वीक क्लेम किया है कि Venus एक रशियन planet है। Venus यानी शुक्र ग्रह के बारे में जानते हैं। Venus हमारे सौरमंडल का दूसरा ग्रह है सूर्य से मर्क्यूरी के बाद। मर्क्यूरी की तरह Venus के पास भी मून नहीं है। Venus पे एक दिन 243 अर्थ डेज के बराबर होता है और एक साल 225 अर्थ डेज के बराबर होता है। इसलिए Venus पे एक दिन एक साल से बड़ा होता है। हमारे सौर मंडल में सारे ग्रह एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं अपने एक्सिस पे, केवल Venus अपोजिट घूमता है क्लॉकवाइज। इसलिए Venus पे सूर्य पश्चिम में उदय होता है और पूर्व में अस्त होता है। Venus पे माउंटेन्स और ज्वालामुखी हैं। Venus का साइज पृथ्वी के समान है। पृथ्वी थोड़ी सी बड़ी है Venus से, इसीलिए Venus को पृथ्वी का सिस्टर planet बोलते हैं। चंद्रमा के बाद रात के आकाश में शुक्र दूसरी सबसे चमकीली प्राकृतिक वस्तु है। शुक्र ग्रह हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है। स्पेस मिशन में Venus को उतनी इम्पोर्टेंस नहीं मिली है जितना मार्स ग्रह को मिली है। सरफेस टेम्परेचर 460 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर है।
ये टेम्परेचर लेड जैसे धातु को भी पिघला सकता है। इसमें green house gas, carbon dioxide और सल्फ्यूरिक एसिड से बने बादलों से भरा घना वातावरण है। शुक्र पर पृथ्वी के वायुमंडलीय दबाव का 90 गुना है। phosphine क्या है? phosphine मॉलिक्यूल में फास्फोरस एटम तीन हाइड्रोजन एटम से घिरा होता है। एक बेरंग लेकिन बदबूदार गैस phosphine केवल बैक्टीरिया के कुछ प्रजातियों द्वारा बनाया जाता है, जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जीवित रहते हैं। phosphine को एस्ट्रोनॉमी में जीवन का निशान क्यों माना जाता है? पृथ्वी पर phosphine मॉलिक्यूल दो तरीकों से उत्पादित होता है। पहला केमिस्ट्री से या इंडस्ट्रियल प्रोसेस से, दूसरा एनएरोबिक बैक्टीरिया से जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जीवित रहते हैं। अगर ये प्रूव कर दे कि केमिस्ट्री यानी केमिकल रिएक्शन से नहीं बनी है phosphine, तो इसका मतलब है कि ये एनएरोबिक बैक्टीरिया से बनी है, इसीलिए इसे जीवन का निशान माना जाता है। किसी planet पे जीवन के निशान खोजने हो तो पहले phosphine खोजो और फिर प्रूव करो कि वो केमिकल प्रोसेस से नहीं बनी है। phosphine करीब 20 पार्ट्स पर बिलियन पाई गई है Venus के वातावरण में, जो कि thousands to millions of times ज़्यादा है एक्सपेक्टेशन से। शोधकर्ताओं ने गणना की है कि क्या phosphine की ये मात्रा प्राकृतिक रासायनिक प्रक्रियाओं जैसे सूर्य के प्रकाश, ज्वालामुखी के विस्फोट और बिजली से उत्पन्न हो सकती है। अन्य तंत्रों अधिकांश phosphine की मात्रा का केवल दस हजारवां उत्पादन कर सकते हैं। हालाँकि वे इस संभावना से इनकार नहीं करते हैं कि अननोन नेचुरल प्रोसेस हो सकते हैं। इसलिए यह साबित करने के लिए अधिक काम करने की आवश्यकता है कि ये वास्तव में बैक्टीरिया या किसी प्रकार के जीवन के कारण है। phosphine को मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट को Venus के वातावरण में रख सकते हैं। इसके अपने चैलेंज हैं। वहाँ का सरफेस टेम्परेचर, डेंस एटमॉस्फेयर और सल्फ्यूरिक एसिड वातावरण में होने के कारण शायद ऊंचाई पर उड़ना और ड्रोन या गुब्बारे भेजना लैंडिंग से ज़्यादा संभव होगा।
Venus पे स्पेस मिशन NASA ने अगले साल और ISRO ने 2023 में प्लान किए हैं। NASA का space mission Automaton rover for extreme environments ARI है, जो Venus पे लैंड करेगा। ISRO का मिशन shukrayaan है, जो Venus को ऑर्बिट करेगा। phosphine को जुपिटर और सैटर्न पे खोजा गया है। phosphine को जुपिटर पे अर्ली 1970s में खोजा गया है था, जो कि एक प्योर केमिकल प्रोसेस से बनती है। कई स्पेस मिशन भेजे गए हैं Venus को स्टडी करने के लिए। हम लोग यहाँ पे रिसेंट डेडिकेटेड मिशन के बारे में जानते हैं। European space agency का Venus एक्सप्रेस और JAXA का अकत्सुकी। कुछ स्पेस मिशन Venus के पास से क्रॉस किए हैं, जैसे NASA का पार्कर सोलर प्रोब।